देखिए, अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि राहुल गांधी जी की Portfolio को लेकर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे तरीके की बातें कर रहे थे, तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको पता चल गई होगी। अब देखिए, कुछ लोग वहाँ पर ये सोच रहे थे कि भाई राहुल गांधी जैसे लोग, इतने बड़े-बड़े लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं, इनको इन्वेस्टमेंट करने की क्या ज़रूरत है। देखिए सर, एक बात समझना पड़ेगा जो कि सबसे ज़रूरी है आज के डेट में और ज़माने के हिसाब से, हर टाइम में, वक्त और टाइम के हिसाब से हर टाइम में पैसे की ज़रूरत हर किसी को रही है, है और रहेगी। तो पैसे की ख्वाहिश किसको नहीं है? हर कोई चाहता है कि उनके पास अच्छा खासा पैसा हो, उनके वेल्थ अच्छे हो, ताकि उनके लाइफ स्टाइल भी अच्छे हो सके। मुझे लगता है, और इसमें कोई बुराई नहीं है, पैसे की ख्वाहिश रखना इसमें कोई बुराई नहीं है। मुझे लगता है कि जिस इंसान की नज़र में पैसे की कदर नहीं है, पैसे की ख्वाहिश नहीं है, मुझे लगता है दुनिया वालों की नज़र में उसकी चाहत नहीं है और उसकी कदर नहीं है। तो पैसे होना बहुत ही ज़रूरी है। तो फाइनली उस पर बहुत सारी बातें की गई थी, आ, मैंने तो नहीं किया था लेकिन बहुत सारे लोगों ने किया था, तो मैं उम्मीद करके चलता हूं कि वहां पर आपको बहुत सारी चीज़ें पता चल गई होगी। आज जो हम Portfolio के बारे में बात करेंगे, Smriti Irani जी की Portfolio के बारे में बात करेंगे। हम जानेंगे उनकी Portfolio में कौन-कौन से फंड है, प्लस वहां पर कितने कितने पैसे निवेश किए गए, जिनके करंट वैल्यू क्या है। दूसरी बात, और भी बहुत सारी चीज़ें डिटेल्स में हम जानने वाले हैं। तो यकीन माने video बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है और मुझे लगता है कि अगर आपने पूरी video को देख लिया तो मेरे video बनाने का जो मकसद है वो मकसद हल हो जाएगा, वो मकसद मतलब पूरा हो जाएगा। तो video को सर एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के इंटरेस्टिंग कंटेंट मैं आपके लिए लेकर आता रहता हूं। सबसे पहले हम Portfolio के डिटेल्स को देखते हैं, कौन-कौन से फंड है, किस-किस कैटेगरी के फंड है, उसके बाद वहां पर जितने जितने पैसे निवेश किए गए उनके करंट वैल्यू क्या है, ये सारी डिटेल्स को हम देख लेते हैं पहले। उसके बाद और भी बहुत कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम Portfolio पे नज़र डालते हैं। देखिए, Portfolio ये है जो कि पूरी Portfolio है, ये Smriti Irani जी की Portfolio है, इसको हल्के में मत लीजिएगा। सबसे पहले नंबर पे आ जाता है एसबीआई का फंड है, SBI magnum mid cap. यहाँ पर जो कितने पैसे निवेश किए गए ये तो नहीं पता, यहाँ पर जो भी आप देख रहे हैं ना अमाउंट लिखे हुए हैं, तो यहाँ पर निवेश कितना किया गया था इसका डिटेल्स रिपोर्ट में नहीं था, इसलिए मैं आपको गलत रिपोर्ट नहीं दूंगा या गलत बातें नहीं बताऊंगा कितना निवेश किया गया था। लेकिन हाँ, करंट वैल्यू जो उसके बताए गए थे वही करंट वैल्यू लिखे हुए हैं। इन्वेस्टमेंट कितना किया गया था इसका पता नहीं है, इस बात को ध्यान में रखिए। तो इस फंड में उन्होंने कितना पैसा निवेश किया ये नहीं पता, लेकिन उनके जो करंट वैल्यू है इस फंड के अंदर वह है तेईस लाख उनतीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर रुपये। देखते जाइएगा, अभी मज़ा आएगा आपको। दूसरे नंबर पे फिर एसबीआई का ही फंड है, SBI blue chip fund. इस फंड में जो करंट वैल्यू है उनके पैसे की, उनकी वेल्थ की सोलह लाख इकसठ हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये। उसके बाद तीसरे नंबर पे आ जाता है DSP T I G E R fund, tiger fund आप बोल सकते हैं शॉर्ट में इसे, तो सड़सठ हज़ार नौ सौ चौंतीस मतलब इस फंड के अंदर करेंट वैल्यू है, समझ रहे कि नहीं। चौथे नंबर पे आ जाता है डीएसपी ओवरनाइट फंड। तो यहाँ पर कितने पैसे हैं करंट वैल्यू के रूप में, नौ हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये। मुझे नहीं लगता है कि इसको बहुत ज़्यादा दिन तक वो लेकर जा सकती हैं। देखिए इसके पीछे रीज़न है, ओवरनाइट फंड जो होते हैं ना, इससे पहले ओवरनाइट फंड के ऊपर मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, तो मैंने उसमें बताया हुआ है। ओवरनाइट फंड जो होते हैं ना, वहाँ पर रिटर्न्स कितने मिलते हैं आपको पता है, सालाना तीन परसेंट चार परसेंट रिटर्न्स मिलते हैं। और ये होते कितने दिनों के लिए हैं, होते हैं बहुत कम, बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए। ओवरनाइट बस एक नाइट के लिए होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन, तीन दिन, चार दिन, हफ्ता दिन, दो हफ्ता रखने को तो आप बहुत ज़्यादा दिनों तक भी रख सकते हैं, लेकिन फ़ायदा नहीं है। देखिए अगर कहीं पर आप पैसे निवेश कर रहे हैं, वहाँ पर आपको उस हिसाब किताब से रिटर्न्स नहीं मिल रहा है, तो कौन ऐसा आदमी होगा जो अपने पैसे को वहाँ पर लगाकर ख़राब करना चाहेगा। तो इसलिए ओवरनाइट फंड है, तो मैं ये मानकर चलता हूँ कि बहुत ज़्यादा दिनों तक ये यहाँ पर अपने पैसों को नहीं रखेंगी। और देख रहे हैं यही रीज़न है जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत कम पैसे, सिर्फ नौ हज़ार एक सौ सत्ताईस रुपये निवेश किए गए हैं। उसके अलावा कहीं पर भी देख लीजिए तो कम पैसे नहीं लगे हुए हैं। उसके बाद पाँचवें नंबर पे आ जाता है फिर से एसबीआई का fund, SBI focused equity fund. यहाँ पर देखेंगे तो इस फंड के अंदर जो करेंट वैल्यू के रूप में इनके पैसे हैं वो है कितने, बारह लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ तैंतालीस रुपये। देखते जाइए अभी। उसके बाद छठे नंबर पे आ जाता है कोटक का fund, Kotak emerging equity fund. यहाँ पर देखेंगे तो करेंट वैल्यू के रूप में जो पैसे हैं वो है कितने, चौदह लाख अट्ठासी हज़ार दो सौ सड़सठ रुपये। उसके बाद सातवें नंबर पे आ जाता है Motilal Oswal E L S S tax saver fund. यहाँ पर कितने पैसे निवेश किए गए हैं, अट्ठारह लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये, मतलब अट्ठारह लाख अट्ठारह हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये। तो यहाँ पर देखें, मतलब ये भी चाहती है कि भाई इनका टैक्स का जो अमाउंट है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा बचना चाहिए। तो भाई हम और आप तो बचा ही सकते हैं और इसके बारे में सोच ही सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जो हमारी सरकार है वो हमारी सरकार खुद कहती है कि ये टैक्स जो आप यहाँ पर बचाते हो ना वो लीगल तरीके से बचाते हो, तो फिर लीगल है तो क्या हर्ज वाली बात है। अब देखिए एक बहुत ही ज़रूरी बात आती है, जैसा कि वीडियो के शुरू में भी मैंने कहा था कि राहुल गांधी जी की Portfolio को लेकर बहुत सारे लोगों ने बात किया था। मैं Smriti Irani जी की Portfolio को लेकर आप तक बात पहुंचा रहा हूं, आप शेयर कर दीजिए, किसी और तक पहुंचा दीजिए। लेकिन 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 यहाँ पर दूसरे लोगों ने जो राहुल गांधी की Portfolio को लेकर बात किया, मैं जो Smriti Irani जी की Portfolio को लेकर बात कर रहा हूँ, क्या ज़रूरत है इनकी Portfolio दिखलाने की, क्या ज़रूरत है इस पे बात करने की, क्या ज़रूरत है इतना डिटेल्स में इसको समझने की। देखिए समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है, रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि आपको वैल्यू पता हो सके, आप ये समझ सके कि भाई इन्वेस्टिंग क्या चीज़ है। इतने बड़े बड़े लोग हैं, इतने बड़े बड़े लोग जिनके पास इतने पैसे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी ये लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो भाई हम लोग तो मिडिल क्लास के लोग हैं, लोअर मिडिल क्लास के लोग हैं, मजदूरी किसानी वगैरह वगैरह करने वाले, और ऐसे घर से मतलब।
रिलेटेड हैं। तो भाई हमको तो ज़रूर सोचना चाहिए अपने बारे में और अपने फ्यूचर के बारे में, और यही मकसद है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि आपको समझना चाहिए, जानना चाहिए। देखिए ये बातें तो सारी हो गई कंप्लीट, लेकिन एक और भी सवाल जो कि बहुत सारे लोगों के मन में आ सकता है कि भाई इतने बड़े-बड़े लोग हैं, राहुल गांधी हो गए, Smriti Irani हो गई, उसके बाद और भी बहुत सारे लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे होंगे, तो उनके बारे में उनकी जो पर्सनल बातें हैं इन्वेस्टमेंट को लेकर वो दुनिया के सामने कैसे आ जाती है, कैसे लोगों को पता चल जाता है। जैसे आपका ये भी सवाल हो सकता है, भाई आपको कैसे पता कि ये Portfolio है, ये ये फंड है, यहाँ पर उनके करंट वैल्यू इतने हैं, ये सारी चीज़ें कैसे पता। तो देखिए एक बात मैं बताता हूँ, ये सारी चीज़ें कब पता चलती है आपको पता है? इलेक्शन के टाइम पे। ख़ास तौर से अगर राजनेता की अगर बात की जाए, ख़ास तौर से वो लोग जो पॉलिटिक्स में हैं उनके बारे में कैसे पता चलता है। देखिए जब इनको इलेक्शन की टिकट मिलती है ना, तो इन्हें एक पर्ची दाखिल करनी होती है, तो वहाँ पर एफिडेविट में बहुत सारे डिटेल्स बताने होते हैं, तो वहाँ पर एक डिटेल्स इनको अपनी संपत्ति के बारे में भी बताना होता है, समझ रहे कि नहीं। तो ये लोग बताते हैं कि क्या संपत्ति है, कैसे कैसे है, किस किस रूप में है, ये सारी डिटेल्स वहाँ पर देते हैं, जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें रिवील्ड हो जाती हैं और ये रिपोर्ट बनकर आती है, फिर वो पब्लिकली हर कोई जान जाता है, समझ रहे कि नहीं। तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अभी आपको पता होगा कि मेरठ से लगातार Smriti Irani जी जीतती आ रही हैं, फिर बीजेपी की तरफ से इन्हें टिकट मिल गई है, तो इन्हें पर्ची दाखिल करनी पड़ी थी। वहाँ पर एफिडेविट में बहुत सारे डिटेल्स, जैसा कि मैंने आपको बताया है, वो देने थे, तो वहाँ पर संपत्ति के डिटेल्स भी देने थे। तो अपने इन्वेस्टमेंट को लेकर जो डिटेल्स दिए थे वो यही डिटेल्स है। आपको पता है अगर ये टोटल, मैंने आपको ये तो बता दिया यहाँ पर करंट वैल्यू इतने हैं, यहाँ पर करंट वैल्यू इतने हैं, इस फंड में इतने, इस फंड में इतने हैं, लेकिन टोटल को अगर जोड़ेंगे तो ये टोटल अमाउंट कितने हो जाते हैं पता है आपको? अट्ठासी लाख तेरह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये। ये टोटल वैल्यू है, टोटल अमाउंट मिलाकर है, समझ रहे। जितने फंड के करंट वैल्यू मैंने बताया है, टोटल को जोड़ेंगे तो ये अमाउंट हो जाता है। देखिए अब इस Portfolio को जब आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पर दो चीज़ें जो कि बहुत ही मेन है, दो चीज़ें गौर करने वाली है, समझ रहे कि नहीं। और हमारे को इस Portfolio से एज ए रिटेल इन्वेस्टर्स और आम आदमी होने की हैसियत से जो दो चीज़ें सीखने को मिलती है, वो पहली चीज़ क्या है आपको पता है? पूरी Portfolio को आप गौर से देखिए, पूरी Portfolio को तो आप देखेंगे कि पूरी Portfolio में नंबर ऑफ फंड्स हैं वो बहुत ज़्यादा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सेवन फंड्स हैं, सिर्फ सेवन फंड्स हैं। यहाँ पर मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आजकल जब Portfolio हम देखते हैं बहुत ज़्यादा लोगों के, तो उनकी Portfolio में बहुत ज़्यादा फंड होते हैं जो कि यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहे हैं। देखिए करंट वैल्यू के रूप में जो टोटल पैसे हैं हर फंड को मिलाकर वो है कितने, अट्ठासी लाख तेरह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये। तो मैं ये मानकर चलता हूँ कि इन्होंने निवेश कितना किया होगा, इंटरेस्ट वगैरह बढ़कर तो इतना हो गया है ना, लेकिन इन्होंने निवेश किया होगा, मैं मानता हूँ सत्तर लाख किया होगा, साठ लाख किया होगा, पचास लाख किया होगा, या इससे भी कम मान लीजिए तो तीस लाख किया होगा।
तीस लाख रुपये मानते हैं कि नहीं भाई? तीस लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट किया होगा, हम ये मानकर चलते हैं। अब सोचिए कि इन्होंने तीस लाख रुपए इन्वेस्टमेंट किया तो सिर्फ सात फंड में, लेकिन हम और आप होते या बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स हैं जो अगर ऐस, अ, होते जो कि तीस लाख रुपए निवेश करते तो मालूम है तीस फंड से कम नहीं रखते। <laughs> जी, जी मैं आपको सही बता रहा हूँ, कम से कम पच्चीस तीस फंड वो अपनी Portfolio में रखते ही रखते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ, और हमारे को जो सीख मिलती है वह ये मिलती है कि भाई अपनी Portfolio में बहुत ज़्यादा फंड रखने की ज़रूरत नहीं है, समझ रहे कि नहीं। दूसरी बात, दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब इन सारे फंड्स को आप गौर से देखेंगे तो आप देखेंगे कि भाई कैटेगरी किस हिसाब किताब की है। यहाँ पर S B I Magnum mid cap है, ब्लू चिप है, उसके बाद एस बी आई फोकस्ड है, इमर्जिंग इक्विटी फंड, ये भी जो है ना मिड कैप कैटेगरी के ओवरनाइट फंड है, ये जो है ना D S P T I G E R fund, समझ रहे कि नहीं। तो ये सारे फंड है, मतलब अजीब कैटेगरी है भाई। इन्होंने स्मॉल कैप क्यों नहीं लिया है, सोचने वाली बात है। जाकर कहिए उनको कि भाई आपने स्मॉल कैप क्यों नहीं लिया है। तो यहाँ पर ये सोचने वाली बात है और सीखने वाली बात है कि भाई क्या Smriti Irani जी रिस्क नहीं ले सकती हैं क्या? क्या उनके पास संपत्ति की कमी है? आपको एक बात बताऊं, आपकी जानकारी के लिए मैं बता देना चाहता हूं, अभी उन्होंने जो पर्ची दाखिल करी है ना, तो उन्होंने अपनी टोटल संपत्ति के बारे में जो कहा है वो कितना बताया है पता है आपको? 8.5 करोड़, 8.5 करोड़ संपत्ति है उनके पास। मैं मानता हूं ये भी अट्ठासी लाख तेरह हज़ार आठ सौ सत्तावन रुपये इंक्लूड होंगे उसमें, मैं इस बात को मानता हूं, लेकिन फिर भी क्या कम है क्या? बहुत ज़्यादा है। वो रिस्क ले सकती है, लेकिन फिर भी उन्होंने स्मॉल कैप में इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको स्मॉल कैप नहीं लेना चाहिए, मैं आपको ये कहना चाहता हूँ लीजिए, लेकिन बहुत ज़्यादा और ज़रूरत से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए। क्योंकि अक्सर मैंने देखा है कि लोग जब ज़रूरत से ज़्यादा रिस्क ले लेते हैं ना, तो वहाँ पर होता क्या है, देखिए आज से 10-12 रोज़ पहले की भी एक वीडियो में मैंने ये चीज़ बताया हुआ था कि बहुत ज़्यादा अगर आप रिस्क ले लेते हैं ना जोश में जज्बात में आकर, तो वहाँ पर होता क्या है, लोग इन्वेस्टमेंट करता है आठ साल के लिए और वो एक साल से डेढ़ साल के अंदर इन आ, मतलब अपने इन्वेस्टमेंट को रिडीम करके बैठ जाता है। इन्वेस्टमेंट किया दस साल के लिए, दो साल के अंदर अंदर रिडीम कर दिया। पंद्रह साल के लिए इन्वेस्टमेंट किया तो वहाँ पर क्या होता है, दो साल ढाई साल ऐसे ऐसे में जो है ना वो इन्वेस्टमेंट को रिडीम करके बैठ जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है? जब आप बहुत ज़्यादा ज़रूरत से ज़्यादा रिस्क लेते हैं, जिसकी वजह से ये सारी परेशानी आती है। देखिए एक और भी एज ए रिटेल इन्वेस्टर्स हमारे और आपके लिए ये खुशी की बात भी होती है, जब हम ऐसे लोगों के Portfolio को देखते हैं तो एक बहुत बड़ी बात जो कि बहुत सोचने वाली बात है, सोचने वाली बात क्या है पता है आपको?
मतलब इन लोगों को, इतने बड़े बड़े लोगों को भी ये चीज़ समझ में आ रहा है कि भाई उनके पैसे इन्वेस्टमेंट के लिए जो ऑप्शन है वो Mutual Fund हो सकता है। Mutual Fund को वो लोग मान कर चल रहे हैं कि भाई हाँ Mutual Fund इन्वेस्टमेंट करने के लायक है और Mutual Fund के ऊपर उन्हें भरोसा है। उन्हें पता है कि भाई यहाँ पर पैसे ख़राब नहीं होने वाले हैं, पैसे डूबने वाले नहीं हैं, कंपनी लेकर भागने वाली नहीं है, कंपनी डूबने वाली नहीं है, ये सारे डिटेल्स उनको पता है और इसीलिए ऐसे ऐसे लोगों ने इतने इतने पैसे यहाँ पर लगा कर रखे हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है और इससे हमारे और आप जैसे इन्वेस्टर्स को हौसला मिलता है कि भाई इतने बड़े बड़े लोगों के पैसे लगे हुए हैं, हमारे पास इतने सोर्सेस नहीं है जिससे हम बड़ी बड़ी बातों का पता लगा सकें, लेकिन ये लोग तो बहुत बड़े लोग हैं और इनको तो कोई भी बात ये जब चाहे तब इनको पता चल सकती है। तो भाई ये एक बहुत बड़ी बात हो जाती है रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए। तो फाइनली ये सारी जानकारी मैंने आप तक पहुंचा दी है, आप किसी और तक पहुंचा दीजिए। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। आपका भी कुछ भी सवाल हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, या नहीं तो हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर भी मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। फाइनली एक बात और भी कहना चाहूँगा कि आप इस Portfolio के बारे में क्या सोचते हैं, आपकी क्या थिंकिंग है, आपकी क्या राय है, आप अपने वैल्यूएबल फीडबैक के रूप में मुझे comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं इंतज़ार ज़रूर करूँगा इसका। और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। मैं फिर मिलता हूँ किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.